हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं Sonvir Singh Tejash Defence Academy में आप सबका स्वागत करता हूं। तो मेरे प्यारे बच्चों, जो 21 अप्रैल 2024 को पेपर हुआ था और अच्छा पेपर था और सही पेपर था, जिस बच्चे ने अच्छे से तैयारी करी है तो वो अच्छा खासा स्कोर भी कर सकता है इसमें, ठीक है। तो उसी में एक क्वेश्चन ये भी देखने को मिला था जिसमें आपके ऑप्शन मैच नहीं कर रहे थे, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन आप सामने देख ही रहे होंगे और ये डाटा था 150, 200, 250, 300 था, ठीक है ना। ये क्वेश्चन आपने पढ़ लिया तो होगा सारे में, ये सेट सी का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन तो सभी में सेम ही थे, क्वेश्चन आगे पीछे हैं बस। तो इस क्वेश्चन के जो ऑप्शन थे वो ऑप्शन अलग-अलग थे। क्या थे क्वेश्चन के ऑप्शन अलग-अलग थे, जैसे 230, 220 और 250 ऐसे करके थे, ऑप्शन मैच नहीं कर रहा था। तो मैं बताता हूँ, पहले इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे, उसके बाद मैं इसका आंसर बताता हूँ क्या आएगा, ठीक है। तो बेटा स्टेट का क्वेश्चन है, क्या है ये स्टेट का क्वेश्चन है, आप देख ही रहे हैं। तो क्वेश्चन देख के डरना नहीं है। वो उसने कहा an edible oil is sold at the rate of 150, 200, 250, 300 rupees per litre in 4 consecutive years, assuming that an equal amount of money is spent on oil by a family in every year. कुछ भी मैंने मान लिया एक रुपया हर साल खर्च होता है इस पर, क्या एक रुपया हर साल खर्च होता है, ठीक है ना। इस क्वेश्चन को समझना बेटा। तो मैंने जब क्लास में पढ़ाया था ना, तो मैंने कहा था बेटा आप एवरेज जानते हो, एवरेज, एवरेज बोले तो औसत, एवरेज क्या होता है, sum of observation divided total number of observation. मतलब इसी को आप मीन से रिलेट कर दो, किससे, मीन से। जो एवरेज आता है बेटा वही तो मीन होता है, जो मीन होता है वही एवरेज भी होता है, वही एवरेज भी होता है, ठीक है ना। मीन को डिनोट करते हैं हम एक्स के ऊपर बार लगा के, और इसका फॉर्मूला होता है summation of F I into X I और अपॉन के समीशन ऑफ एफ आई, ये होता है फॉर्मूला इसका, ठीक है। तो बच्चे बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं। तो ये मैंने इसी से रिलेट करके मीन बताया था आपको, है ना। एवरेज को मैंने मीन को कितने सारे तरीके से बताया था, 8 से 9 तरीके से बताया था मैंने आपको मीन, ठीक है। कोई बात नहीं है। तो अगर मेरा हर साल का खर्चा मैं एक यूनिट मान लेता हूँ, हर साल का खर्चा कितना मान लेता हूँ, एक यूनिट मान लेता हूँ, तो ऊपर आता क्या है बेटा, समीशन, समी तो आता है। अब ये एफ आई एक्स आई क्या है सर, ठीक है ना। एक साल का देखो कितना हो रहा है, 150 रुपये। एक साल का खर्चा मान लिया मैंने 1 रुपया, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तब भी तो 150 आएगा। तो इस डाटा को पूरे को ऐड कर दूँ, 150 प्लस 200 प्लस 250 प्लस 300, ठीक है ना। कितने डाटा ऐड करें, चार, चार से इसे डिवाइड कर दो, तो ऊपर कितना बनेगा, 3 और 2 5 और 2 7 और 1 8 और 1 9, 900 बनेगा बेटा। 900 को 4 से डिवाइड कर दो तो 450 बटे दो, तो ये आएगा 225 आएगा। कितना आएगा दोस्त, 225 आएगा, ठीक है ना। कितना आएगा, 225 आएगा। मैंने कहा मीन को मैंने एवरेज से रिलेट करा था और कई सारे तरीके से आपको मीन निकालना बताया था। सिंपल सा क्वेश्चन था, बट बच्चे कंफ्यूज ये हो गए कि ऑप्शन मैच नहीं कर रहा था, आंसर ये आ रहा था। अब मैं इसके ऑप्शन बता देता हूँ। ये रहा आपका क्वेश्चन पेपर। इसके ऑप्शन थे बच्चा पार्टी, ए ऑप्शन था इसका 210 और बी ऑप्शन था इसका 220 और सी ऑप्शन था इसका 230 और डी ऑप्शन था इसका 240।
है ना। ये मेरे पास में सेट सी है, है ना, आपका NDA का ये NDA फर्स्ट का 2024 का पेपर है, ठीक है। तो मैं यहाँ समझा देता हूँ, अब इसमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। इसका एक एग्जाम्पल और समझा देता हूँ मैं आपको ना, एक एग्जाम्पल और समझा देता हूँ। जैसे मैं कहूँ बेटा एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ, यहाँ पे मैंने कहा वन टू थ्री फोर फाइव, कितने पाँच, ये पाँच नंबर ले लिए मैंने, पाँच ऑब्जर्वेशन ले लिए और मैं आपको इन, इनका मीन पूछना चाहता हूँ, ठीक है ना। तो यानी कि सीधा सा एवरेज निकाल दो, तो जब बीच वाला नंबर हो बेटा ये क्या हो जाएगा, इसका मीन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, मीन। तो एक्स बार कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा इसका, ठीक है। ये मैंने अच्छे से समझा रखा था आपको, डिटेल में पढ़ा रखा है, जीरो से टॉप लेवल तक पढ़ा रखा है। अब देखो बेटा यूपीएससी है, क्वेश्चन को थोड़ा सा तो घुमाएगा ना, और थोड़ा सा घुमा, घुम, उस जो घुमाएगा क्वेश्चन को थोड़ा सा, उससे पकड़ कैसे पाएंगे, प्रैक्टिस से पकड़ पाएंगे, ठीक है। अब देखो हमारा आंसर कितना आया था, टू टू फाइव आया था, दो सौ पच्चीस। अब ऑप्शन में दो सौ पच्चीस था ही नहीं, ठीक है ना भैया। ये दो सौ बीस के भी पास जा रहा है, दो सौ तीस के भी पास जा रहा है। एक तो ये होता है ना अप्रॉक्स, उसने बोला भी है ना यहाँ पे अप्रॉक्स, ठीक है ना। तो अप्रॉक्स लगा दे के सर दो सौ बीस के पास भी जा रहा है, दो सौ तीस के भी पास जा रहा है। जिस बच्चे ने दो सौ बीस लगाया उसे भी नंबर दिया जाएगा, जिसने दो सौ तीस लगाया है उसे भी मार्क्स मिलेगा। तो बिल्कुल बेफिक्र हो जाओ, जिसने बी लगाया उसे भी नंबर मिलना है, जिसने सी लगाया उसे भी नंबर मिलना है। बट इसका एग्जैक्ट आंसर कितना आ रहा था, दो सौ पच्चीस आ रहा था, ठीक है ना। तो ऐसे कुछ क्वेश्चन इस सीरीज में चल रहे हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। ऑफलाइन और ऑनलाइन हमारी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, जिसमें बिल्कुल एक तो बच्चा वो होता है ना कि सर मेरे बेसिक्स ही क्लियर नहीं है और मैं NDA की तैयारी कर रहा हूँ, तो अब वहाँ पर थोड़ा सा एडवांस चल जाता है। कुछ भी एडवांस नहीं, हम जीरो से बिल्कुल टॉप लेवल तक चलते हैं, क्योंकि जब जड़ें मजबूत होंगी तभी हम आगे चल के बुनियाद खड़ी कर सकते हैं। अगर हमारी जड़ी कमज़ोर हो जाएंगी और मैं क्वेश्चन दे दूँ लगाने को, तो क्वेश्चन कहाँ से बन पाएगा, है ना। कि सर क्वेश्चन देख के बड़ा समझ नहीं आता क्या करना है इसमें, ठीक है ना। समझ तब आएगा ना बेटा जब आपका कॉन्सेप्ट यानी कि बेसिक चीज़ें आपकी क्लियर होंगी। तो हमारा उसूल रहता है बिल्कुल बेसिक चीज़ें लेके चलते हैं और कॉन्सेप्ट के साथ में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कनेक्ट करके चलते हैं। तो हमारा ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों बैच स्टार्ट हो चुके हैं, Tejash Defence Academy देहरादून, ठीक है ना, एडी Tejash Defence Academy. चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा और अपने माँ बाप का नाम रोशन करिएगा। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।